GNM nursing course करने के क्या-क्या फ़ायदे हैं, क्या-क्या नुकसान है, अगर आप जानना चाहते हैं एंड एडमिशन अगर आप लेना चाहते हैं तो उससे पहले वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि जानकारी होना बहुत इंपॉर्टेंट है। नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं Right Info Club का वीडियो। मैं हूं आपका साथी Pradeep Maurya और बात करेंगे GNM nursing के फ़ायदे और नुकसान के बारे में। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस कोर्स के बारे में। GNM क्या है? इसका फुल फॉर्म होता है जनरल नर्सिंग एंड मिडवाइफरी। ये नर्सिंग की फील्ड में एक डिप्लोमा कोर्स है जिसकी ड्यूरेशन होती है तीन साल यानी कि थ्री इयर्स और छः महीने की इंटर्नशिप करनी होती है। इस तरीके से साढ़े तीन साल का कोर्स ये हो जाता है। अब बात करते हैं इसका फ़ायदा क्या है। इसका सबसे पहला फ़ायदा ये है कि इस कोर्स को कंप्लीट करने के बाद आप नर्सिंग के फील्ड में करियर बना सकते हैं। मेन फ़ायदा तो यही है कि आप नर्सिंग फील्ड में करियर बना सकते हैं, नर्स आप बन सकते हैं, स्टाफ नर्स बन सकते हैं, Nursing Officer बन सकते हैं और आगे पढ़ाई करके आप नर्सिंग प्रोफेसर या फिर लेक्चरर या फिर टीचर आप बन सकते हैं। ठीक है, और आप चाहें तो रिसर्च की फील्ड में भी जा सकते हैं। ये हो गया पहला फ़ायदा। दूसरा ये है कि इस कोर्स को लड़के और लड़कियां दोनों कर सकते हैं, मतलब कि male and female both candidates इस कोर्स को कर सकते हैं। जबकि ANM nursing का जो कोर्स है उसमें केवल लड़कियां एडमिशन ले सकती हैं, वो भी डिप्लोमा कोर्स है दो साल का, लेकिन उसमें केवल लड़कियां एडमिशन ले सकती हैं। बट जो GNM nursing course है इसमें लड़के और लड़कियां दोनों एडमिशन ले सकते हैं। बट जो GNM nursing का कोर्स है इसमें लड़कियां और लड़कियां यानी कि male and female both candidates admission ले सकते हैं। तीसरा फ़ायदा साथियों ये है कि इस कोर्स को साइंस स्ट्रीम स्टूडेंट्स के अलावा आर्ट्स और कॉमर्स वाले भी कर सकते हैं। अगर आपके पास ट्वेल्थ में अंग्रेजी यानी कि इंग्लिश सब्जेक्ट था और स्ट्रीम कोई भी थी, साइंस आर्ट्स कॉमर्स, आप एडमिशन ले सकते हैं। जबकि जो BSc nursing का कोर्स होता है इसको केवल फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी और इंग्लिश ये जो सब्जेक्ट हैं जिन स्टूडेंट्स के पास हैं वही एडमिशन ले सकते हैं। बट GNM nursing का जो कोर्स है इसमें साइंस आर्ट्स कॉमर्स किसी भी स्ट्रीम के स्टूडेंट्स को एडमिशन मिल जाता है। ठीक है, तो ये हो गए फ़ायदे। अब बात करते हैं नुकसान की। नुकसान कब है इस चीज़ को ध्यान से समझिए, तभी आपको समझ में आएगा। देखिए, अगर आपने ट्वेल्थ फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी यानी कि पीसीबी से किया है और आप GNM nursing का कोर्स करते हैं तो GNM nursing का कोर्स अगर आप कर लेते हैं और आप ग्रेजुएट नर्स बनना चाहते हैं तो ग्रेजुएट नर्स बनने में आपको टाइम ज़्यादा लगेगा नॉर्मल कोर्स की अपेक्षा। कैसे? ट्वेल्थ अगर आपने फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से किया है और आप ग्रेजुएट नर्स बनना चाहते हैं तो ट्वेल्थ के बाद डायरेक्ट आप BSc nursing में एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन किसके लिए हम यहाँ पर बात कर रहे हैं? फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी वाले स्टूडेंट्स के लिए। ठीक है, ट्वेल्थ पीसीबी से आप BSc nursing के चार साल का जो कोर्स होता है और उसमें एडमिशन ले सकते हैं और कोर्स कंप्लीट करने के बाद आप ग्रेजुएट नर्स बन सकते हैं। लेकिन अगर आप ट्वेल्थ के बाद GNM nursing course करते हैं तो साढ़े तीन साल लग जाएंगे, क्योंकि तीन साल का कोर्स है और छः महीने की इंटर्नशिप, साढ़े तीन साल ये हो गए। और उसके बाद अगर आप ग्रेजुएट नर्स बनना चाहते हैं तो आपको post basic BSc nursing course करना होगा। ये दो साल का कोर्स होता है, रेगुलर अगर आप करते हैं तो। ठीक है, तो इस तरीके से साढ़े तीन साल और दो साल कितने हो जाएंगे? साढ़े पाँच साल, है ना। और जबकि नॉर्मल जो कोर्स है BSc nursing का वो चार साल का होता है, तो इसमें समय लग जाएगा, ये नुकसान है।
ठीक है। लेकिन उन स्टूडेंट्स के लिए यह चीज़ सही है जो कि आर्ट्स या फिर कॉमर्स से किए हैं ट्वेल्थ और वे नर्सिंग की फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं, क्योंकि GNM nursing में आर्ट्स और कॉमर्स वाले स्टूडेंट्स को भी एडमिशन मिल जाता है, बट BSc नर्सिंग में केवल पीसीबी वाले स्टूडेंट्स को एडमिशन मिलता है। दूसरा नुकसान यहाँ पर यह हो सकता है कि ट्वेल्थ अगर आपने फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से किया है और आप GNM नर्सिंग का कोर्स कंप्लीट कर लेते हैं तो GNM करने के बाद आप नर्सिंग की फील्ड में तो करियर बना सकते हैं, नर्स आप बन सकते हैं, स्टाफ नर्स या फिर Nursing Officer आप बन सकते हैं। लेकिन अगर आप यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्ज़ाम यानी कि जो आईएएस आईपीएस आईपीएस ऑफिसर बनने वाला एग्ज़ाम होता है वो, या फिर बैंक पीओ का एग्ज़ाम, बैंक क्लर्क का एग्ज़ाम, एसएससी सीजीएल एग्ज़ाम या फिर दरोगा भर्ती जो होती है उसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे, because आपने नर्सिंग की फील्ड में डिप्लोमा किया है। अगर आपको उनके लिए अप्लाई करना है तो आपको पोस्ट बेसिक bsc नर्सिंग करनी होगी, तो एक नुकसान हो सकता है। वैसे ध्यान रखिएगा नर्सिंग की फील्ड में ये प्रोफेशनल डिप्लोमा कोर्स है, ठीक है। तो कोई भी कोर्स है तो उसको करने के कुछ फ़ायदे हैं, कुछ नुकसान हैं, लेकिन अगर आप रियलिटी यानी कि जो वास्तविकता है उसको जान करके कोर्स करेंगे तो आपको पछतावा नहीं होगा, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि हम नर्सिंग की फील्ड में ही करियर बनाएं, नर्सिंग की फील्ड में ही वर्क करें, तो आप डेफिनेटली nursing course यानी जो GNM nursing course है वो कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि हमारे पास ज़्यादा ऑप्शंस हों, देन आप BSc nursing course कर सकते हैं जो कि चार साल का होता है, ट्वेल्थ पीसीबी वाले स्टूडेंट्स कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आप नर्सिंग की फील्ड में भी करियर बना सकते हैं। और अगर आपका मन करता है ग्रेजुएशन लेवल एग्ज़ाम जैसे कि यूपीएससी, आईएएस, आईपीएस एग्ज़ाम या फिर स्टेट पीसीएस का एग्ज़ाम देने का या फिर सब इंस्पेक्टर बनने का, ठीक है, तो BSc नर्सिंग के बाद आप उनके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। GNM नर्सिंग का कोर्स अगर आपने किया और आप चाहते हैं यूपीएससी, आईएएस, आईपीएस वाला एग्ज़ाम हम दें, तो उसके लिए आपको पोस्ट बेसिक bsc नर्सिंग करनी होगी एंड उसके बाद ही आप अप्लाई कर पाएंगे उन सभी एग्ज़ाम के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, I hope आपको समझ में आ रही होंगी। अब आप देख लीजिए कि आपको GNM नर्सिंग करना है या फिर नहीं। कोई भी कोर्स है तो कुछ फ़ायदे हैं तो कुछ नुकसान हैं, ठीक है। जो प्रोफेशनल कोर्स होते हैं ये आपको किसी एक पर्टिकुलर फील्ड में करियर बनाने का ऑप्शन देते हैं, जबकि जो नॉर्मल कोर्स होते हैं, यहाँ पर मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ जिससे आपको कोई भी कन्फ्यूज़न नहीं रहेगा। देखिए, अब मान लीजिए आपने बी यानी कि बैचलर ऑफ आर्ट्स किया और आप चाहते हैं कि हम Nursing Officer की वैकेंसी में अप्लाई कर पाएँ, तो क्या आप अप्लाई कर सकते हैं? इसका जवाब है नहीं। लेकिन अगर आपने GNM नर्सिंग का कोर्स किया और आपने एक्सपीरियंस लिया तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और वहीं अगर हम बात करें यूपीएससी, आईपीएस एग्ज़ाम की या फिर आईएएस वाले एग्ज़ाम की, तो बीए वाले जो स्टूडेंट्स हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, बट GNM नर्सिंग वाले स्टूडेंट्स अप्लाई नहीं कर सकते हैं, because उनके लिए क्वालिफिकेशन कुछ अलग है और इस एग्ज़ाम के लिए क्वालिफिकेशन कुछ अलग है, ठीक है। तो ये चीज़ है। जबकि पोस्ट बेसिक bsc नर्सिंग आप कर लेते हैं तो आप उस एग्ज़ाम के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, किसके लिए? यूपीएससी के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये नुकसान है। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वैसे अगर आपने ट्वेल्थ फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से किया है और आप चाहते हैं कि हम नर्सिंग की फील्ड में डिप्लोमा करें Then आप डेफिनेटली आप इस कोर्स को कर सकते हैं, क्योंकि किसी भी चीज़ के बारे में अगर आप उसकी असलियत यानी कि जो रियलिटी है उसको जान करके कोर्स करेंगे तो आपको पछतावा नहीं होगा। GNM करने के फ़ायदे और नुकसान के बारे में आपकी क्या राय है, क्या आप सोचते हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल पर ज़रूर क्लिक कीजिएगा, जिससे आपको ऐसा इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कीजिए और उन दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए जो कि इस टॉपिक के बारे में जानकारी प्राप्त करने में रुचि रखते हैं।